ओम शांति, नमस्ते। Welcome to one more episode of treasure of experiences. Her episode में हम बहुत खजाने प्राप्त कर रहे हैं। ये अनुभव हमारे जीवन को बहुत सरल रीति से, सहज रीति से ब्राह्मण जीवन में आगे बढ़ाने के लिए प्रेरणादायक रहे हैं और ऐसे अनुभवी रत्नों से हम मिल रहे हैं, उनके अनुभवों के खजानों से हम अपने जीवन को भी भरपूर कर रहे हैं और यही प्रेरणाओं को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर से आए हैं आपके सामने आदरणीय राजयोगी भ्राता डॉक्टर बनारसी लाल शाह को लेके।
ओम
Welcome भाई साहब।
Thank you thank you दीदी।
आपको पिछले एपिसोड में भी हमने सुना था आपके जीवन कहानी, आपने बहुत रमणीक रीति से और बहुत गहरे राजों से भरा हुआ जीवन कहानी, जिसमें दादी जी का, बड़ी दीदी जी का, मनमोहिनी दीदी जी का रोल और जो भी यज्ञ के दादा ये है उनके साथ का अनुभव बहुत सुंदर तरीके से सहज शब्दों में हमको समझाया। बहुत प्यार हमने महसूस किया आपके एपिसोड से कि दादियों का प्यार, यज्ञ का प्यार ऐसा रहता था, क्योंकि आज बहुतों ने यंग जनरेशन जो भी है दादियों को नहीं देखा है या उनके प्यार पालना को नहीं पाया है। तो आप जैसे अनुभवी रत्नों से हम उनके जीवन को हम देखते हैं, आपके अनुभव से हम उनको देखने का मौका भी मिला। आप ऐसे दर्शाए हैं उनको कि उनके व्यक्तित्व भी हम समझने के लिए बहुत इजी हो गया। तो आज जैसे पिछले एपिसोड में भी हमने सुना था कि मेडिकल विंग की सेवाएं करने के पहले आप हर पल, हर छोटी-छोटी सेवा में भी बहुत एंजॉय करते हुए, बहुत उत्साह से, उमंग से आपने किया है। कभी भी ये नहीं था कि आपने डॉक्टरी की पढ़ाई किया है और उस पोजीशन में कभी नहीं रहे, लेकिन बहुत सीधे साधे, बहुत साधारण रीति से, प्यार से, भावना से, श्रद्धा से किया है। उसका आज श्रेय हम देख रहे हैं, आप कहाँ तक पहुँचे हैं आपके जीवन में। तो मेडिकल विंग की सेवाएं तो आपने बताया ही कि दादाजी ने कैसे आपको बिठाया और छोटी सी जगह पर और एक टीपा ले, एक स्टूल पर बैठकर, एक फर्स्ट एड किट लेके आप कैसे सेवाएं किए। लेकिन बाबा आपके हाथ में ऐसे जादू भर दिया कि बाप दादा सहित आपके सामने भेजते थे सभी को, बहनों को ठीक करने के लिए, दवाई देने के लिए। तो इतना अच्छा हाथ आपका, क्योंकि भाग्यवान है आप, बाप दादा आपके सामने रत्नों को भेजा ठीक करने के लिए। तो आज भी हम यज्ञ में देखते हैं कोई भी भाई बहनें, समर्पित भाई बहनें या दादी या दीदी या जब भी जो भी अभी तक रहे हैं, कभी कुछ भी होता है, कोई भी तकलीफ में है तो याद करते हैं आपको। ये बहुत बड़ा, अम, एक अपना ही भाग्य है आपका, क्योंकि कभी कोई भी कुछ भी तकलीफ है, रात को भी आपको फ़ोन करते हैं और आप हमेशा रेडी है सेवा के लिए। सभी दादियों को आप हॉस्पिटल में ले जाना आना, सभी छोटी-छोटी बहनों का भी ख्याल रखे हैं। हम अपने आंखों से भी देखा है, बहुत सेवाएं आपने किया है, कर भी रहे हैं, करते भी रहेंगे। तो मेडिकल विंग की सेवाएं तो शुरुआत आपने बताया है ला-, लास्ट एपिसोड में, और थोड़ा सा हम मेडिकल विंग के बारे में सुनना चाहते हैं, कैसे सेवाएं शुरू हुआ।
Thank you. Medical wing की सेवा के बारे में मैं सुनाऊं तो खाना बनाने की ड्यूटी थी, आपको पता है, दवाई देने की ड्यूटी थी, लेकिन नशा था।
जी, जी, जी। जी, जी। हम्म।
खाना भी बहुत प्यार से बनाते थे, पचास साठ लोगों का भोजन बनाते थे, जो भले कद्दू की सब्जी बनाए लेकिन बनाते थे इतना अच्छा कि लोग ले करके बहुत प्यार से भोजन करते थे।
जी। जी।
अब मेडिकल विंग की सेवा रात को दस बजे क्या हुआ कि एक बार मीटिंग हुई, तो मीटिंग में सब डॉक्टर थे और रमेश भाई जो चार्टेड अकाउंटेंट अपने यज्ञ के थे, वो डॉक्टर जयंत के कान में बोला कि बनारसी को अगर इसमें रखते हो तो बहुत अच्छी सेवा होगी, क्योंकि ये सबके साथ जुड़ा हुआ है, तो सबका आशीर्वाद तुम लोगों को मिल जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। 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 जी, जी।
ये जयंत भाई का कहना, जयंत भाई को उन्होंने बोला, बड़ौदा वाले डॉक्टर जयंत को बोला।
जी, जी, जी।
जयंत भाई ने मेरे को बोला कि आप हम ये अपना सेवा करो, थोड़ा मेडिकल विंग का भी काम देखो।
हम्म। हम्म।
तो मीटिंग हो रही थी तो बड़ी दादी आई, तो बोली कि आप लोग सेवा भल करो, कमेटी बनाओ, जो कुछ करो, लेकिन बनारसी को नहीं रखना, क्योंकि इसके पास बहुत सेवा है, फिर इधर आएगी तो उधर की सेवा थोड़ा कम हो जाएगा।
हम्म। हम्म। ऑलरेडी। हम्म, हम्म।
तो हम भी सुन रहे थे, चुप थे, वो लोग भी जी दादी, लेकिन मेरे को जवाबदारी दे देते गए, दादी को बताया नहीं और हमने भी नहीं बताया कि दादी ये मुझे जवाबदारी मिली है, कोई पोस्ट पोजीशन की बात नहीं थी।
हम्म। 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 जी।
लेकिन यज्ञ के तरफ से मेडिकल विंग के लेटर जाए, बुलेटिन जाए, समाचार जाए, अब यज्ञ में मैं होता था तो मैं ही भेजूंगा।
हम्म, हम्म। जी।
तो उन दिनों में ईशु दादी पोस्ट कार्ड देती थी, पोस्ट कार्ड देती थी, इनलैंड लेटर भी नहीं देती थी, क्योंकि वो पंद्रह पैसा का मिलता था, पोस्ट कार्ड पाँच पैसा या दस पैसा का होता था।
हम्म। जी। हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
तो इकोनॉमी इतनी थी, बोलती थी कि नहीं, ये नियम बना था कि भाई किसी को भी पत्र लिखना है तो पोस्ट कार्ड इशू से लो।
हम्म। हम्म।
आज तो आदमी के जेब में पैसा होता था, होता है तो कुछ भी मंगा लेता है और कर लेता था।
हम्म। जी, जी।
उन दिनों में एक केला भी नहीं मंगा सकते थे।
जी।
जो कुछ यज्ञ से मिलेगा वो आपको ये करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
ये थोड़ी अलग बात है, लेकिन मैं सुनाऊं बेगरी पार्ट के एक स, एक शब्द सुनाऊंगा।
हम्म। जी।
हम लोगों के डस्टबिन में
हम्म।
कोई केला खा करके डाला होगा, तो कोई रिपोर्ट कर दिया हो कि गोपू के तो डस्टबिन में केले के छिलके आते हैं।
जी। जी।
तो दीदी ने बुलाया कि तुम लोग केला कहाँ से मंगाते हो, कहाँ से पैसा आया।
हम्म।
मैंने खाने का भाव देखिए कितना डिसिप्लिन में हम लोग पले हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
एक पैसा जेब में नहीं होनी चाहिए, समर्पित भाई बहनों को एक पैसा जेब में नहीं होना चाहिए।
भाई। हम्म।
ये पैसा कहाँ से आया कि तुम केला खरीदा, तुम क्यों नहीं यज्ञ से लिया?
हम्म। हम्म।
यज्ञ से कोई मना थोड़ी है कि केला नहीं खाओ, खाओ यज्ञ से लो, डायरेक्ट नहीं खरीदो।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका मतलब तुम्हारे पास पैसा है, क्यों पैसा रखा है, समर्पित किस भाव किया?
हम्म।
इतना कड़क ट्रेनिंग में हम लोग पले हुए हैं।
हम्म। जी, जी, जी।
तो अब देखिए, तो हम मेडिकल विंग के उधर खाना बना लेता था, इधर दवाई दे लेता था, नौ साढ़े नौ हो जाता था, बंद हो जाता था।
हम्म। हम्म।
तो दस बजे हमारी ऑफिस है मेडिकल विंग के, जहाँ रतनमणि दादी के सामने वो छोटा सा रूम, तो वहाँ हम बैठ करके पोस्ट कार्ड लिखते थे।
हम्म। रतन जी। जी। हम्म।
दादी घूम करके आती थी और उसी बरामदे से अपने रूम में जाती थी।
हम्म, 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 हम्म।
तो मेरे रूम वहाँ ऑफिस में लाइट जलता था तो आ जाती थी, क्या कर रहा है दादी, फलाने को पोस्ट कार्ड लिख रहा हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म।
मैंने चाहे वो डॉक्टर प्रताप को लिखना हो या डॉक्टर उषा किरण को लिखना हो या किसी को भी लिखना हो, ये पुराने लोग थे, तो पोस्ट कार्ड लिखता था।
हम्म, हम्म। हम्म।
कोई अभियान निकालना है तो आज तो टेलीफोन करो, ईमेल करो, ये करो।
जी।
उन दिनों ईमेल होता नहीं था, टेलीफोन होता नहीं था।
हम्म।
अब ईशु दादी के पास तो डर से कोई जाएगा नहीं, और निर्भय भाई तो बैठे होते थे, वो मना नहीं करते थे, लेकिन फिर भी एक अंदर में हिचकिचाहट होती थी, वो अपना कारोबार कर रहे हैं, हम जाकर विंग का कारोबार कर रहे हैं, तो मन नहीं जाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
हालांकि बहुत नज़दीकी थी। पोस्ट कार्ड लिखता था, दादी आकर के देखती थी, क्या कर रहा है तुम, दस बज गया, तुम गया नहीं सोने के लिए।
हम्म। हम्म।
हम बोला कि दादी एक पोस्ट कार्ड डॉक्टर प्रताप को लिख रहा हूँ या फलाने को लिख रहा हूँ, तो फिर जाता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो रात को दस बजे हम अपना ऑफिस का काम, विंग का काम करते थे।
हम्म।
और तब से
जी।
ये नहीं कहते थे कि मेरे को जवाबदारी मिली है दादी इसलिए मेरे को लिखना पड़ता है, नहीं, हम वो यज्ञ का काम जरा भी कमी ना हो, लेकिन विंग का काम भी करते थे।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो सबने मेरे ऊपर रखा था, तो विंग का भी काम करते थे। अब विंग के काम में रुचि बढ़ गई, सब जगह पत्र लिखना, लो टीचर्स को पत्र लिखना, सब टीचर्स तो थोड़े टीचर्स थी, छोटा सा परिवार था, सब एक दूसरे को अच्छी तरह जानते थे, दवाई देने के कारण और अच्छी तरह से जानते थे।
जी। जी। हम्म।
तो उनसे कुछ भी सेवा लेनी होती थी फट से वो हाँ कह देते थे। तो इन लोगों को और हमारे ऊपर भावना बैठ गई, सारे डॉक्टरों को ये काम बहुत अच्छा करता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे विंग का काम धीरे धीरे बढ़ता गया।
हम्म।
फिर डॉक्टर गिरीश पटेल आए, तो वो यंग थे, अभी मेडिकल कॉलेज में फाइनल ईयर में थे ही थे, लेकिन उनको भी सेवा का बहुत उमंग था।
जी। हम्म। हम्म, हम्म।
कुछ कुछ नया काम वो सोच कर आते थे, हमारे से डिस्कस करते थे, फिर मैं उसको प्रैक्टिकल में ले आता था।
हम्म। हम्म।
इस तरह से हम लोग मिल करके करते थे।
जी, जी।
फिर विंग बना 85 में।
हम्म।
ये सेवाएं 85 पहले के, हम 75 से की बात सुना रहा हूँ, पाँच सात साल पहले से हम लोग सेवा करते थे।
हम्म। जी।
85 से ऑफिशियली विंग बना।
विंग बना। हम्म।
तो उसके बाद प्रदर्शनी का एक सेट बनाया हम लोगों ने, सब मिल करके, गिरीश भाई मिल करके सब प्रदर्शनी पॉजिटिव हेल्थ एग्जीबिशन बनाया और वो प्रिंट होके आ गया।
हम्म। यस, हाँ जी। हम्म।
अब जगदीश भाई मधुबन में होते थे और सब विंग के मीटिंग वो कंडक्ट करते थे।
हम्म। हम्म, हम्म।
अब हमको
हम्म।
विंग का एग्जीबिशन उन्होंने समझ लिया, तो वो हर विंग के मीटिंग में मेरे को बुलाते थे और बोलते थे तो तुम समझाओ।
हम्म। हम्म।
अब जगदीश भाई बैठे हैं, मैं समझाऊं और मेरा क्या हाल होगा आप सोच सकते हो, बताने की जरूरत नहीं है।
<laughs> जी। जी, जी।
फिर भी वो बोलते थे नहीं समझाओ।
हम्म।
तो जैसे तैसे मैं समझाता था और करेक्शन वो करते थे।
हम्म।
और तब से जैसे कि मेरे एकदम जबान पर पूरी प्रदर्शनी आ गई।
जी।
मैं कहाँ समझाता था डॉक्टरों को तो लोग हैरान होते थे कि खाना बनाता है, ये करता है और इतना अच्छा प्रदर्शनी समझाता है।
हम्म। हम्म।
लोगों को बहुत खुशी होती थी।
हम्म।
पालनपुर में हम डॉक्टरों के बीच में जाकर के वो प्रदर्शनी समझाया तो सब डॉक्टर हैरान हो गए कि तो पेशेंट लेके आता है और ये इतना नॉलेज कहाँ से इसके पास आ गई।
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे सेवाएं शुरू हो गई।
हम्म।
गिरीश भाई के साथ हम जा कर के इधर उधर सेवा शुरू कर दिए, भरूच में गए, इधर उधर गए, कुछ जगह जाते थे, सब जगह नहीं जाते थे क्योंकि मेरी सेवा अलग थी और मैं अपने आप को इतना फ्री नहीं करता था।
जी। हम्म। हम्म।
दादी फट से आकर के कहे कि देखो आखिर वो दिन आ गया कि तुम <laughs> काम छोड़ के जा रहा है।
जी।
तो हम दादी के होते तो कहीं जाते ही नहीं थे।
हम्म।
एक दिन की बात मैं सुनाऊं, मैं घर गया था दादी से छुट्टी लेकर के, एक दिन लेट आया।
हम्म। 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 हम्म।
सभा में मीटिंग चल रही थी तो टोली देने को मेरे को ड्यूटी लगाई, तो मैं दादी के आगे टोली लेकर के गया, ट्रे में, प्लेट में टोली, एक प्लेट, एक ट्रे में चार प्लेट होते हैं, दादी के आगे रखा, ले गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो दादी देख करके मेरे को दृष्टि देती है और कहती है कि मेहमान बनकर आए हो, एक दिन लेट।
हम्म। जी।
वो दिन और आज दिन कहाँ भी जाते हैं, ब-, बड़ों को बता करके जो डेट दे के जाते हैं उसी डेट पर आते हैं।
जी। जी।
कुछ कारण लेट हुआ तो तुरंत फोन करके बताएंगे ये कारण है मैं इतना लेट आ रहा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज तक वो संस्कार है, बिना पूछे कहाँ जाना, बिना पूछे कुछ करना, इतना संस्कार है।
जी। जी। हम्म।
कितना डिसिप्लिन में हम लोग पले हुए हैं कि कलकत्ता में मेला हुआ, कलकत्ता में अल्मुनियम के चीज़ बड़ा सस्ता मिलता है।
हम्म। अच्छा।
चार आना में एक बॉक्स मिला था जहाँ सेविंग किट वगैरह रखने का, उन दिनों की बात कर रहा हूँ।
हम्म। जी, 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 हाँ। हम्म, हम्म।
तो हिसाब दिया तो चार आना का एक सेविंग किट का, सेविंग किट नहीं लिखा, एक अल्मुनियम का बॉक्स लिखा।
हम्म।
तो दीदी हिसाब पढ़ी, यीशु को दिया था, यीशु दादी ने दीदी को दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दीदी ने बुलाया कि भाऊ तुम चार आना का बॉक्स लाया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
हम बोला कि दीदी वो सेविंग का हम लोग भाइयों का होता है ना, कहाँ रखें, तो इसलिए वो उसमें अल्मुनियम का अच्छा था तो ले लिया।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो कुछ आगे बोली नहीं, बोली कि आगे के लिए खरीदने के पहले यज्ञ से पूछ लेना, यज्ञ में है तो क्यों खरीदता है, चार आना पैसा कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म। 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 जी।
लेकिन चार आना का वो बॉक्स, आज भी वो बॉक्स पड़ा है, आज भी वो बॉक्स हमने रखा है संभाल करके, अल्मुनियम का बॉक्स था।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
तो कहने का भाव है कि इतनी डिसिप्लिन में तो आज भी कुछ खर्चा करते हैं तो दीदी सामने आ जाती है, दादी सामने आ जाती है, या उनकी शिक्षाएं सामने आ जाती है कि कैसे इकोनॉमी करके अष्टरत्नों में चले गए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अभी भी आज भी कोई खर्चा होता है तो दीदी दादी सामने याद आ जाती है।
हम्म, हम्म।
कितना इकोनॉमी से उन्होंने यज्ञ को ले गया। देखिए एक केला का छिलका कोई बड़ी बात नहीं, चार आना का भी कोई बड़ी बात नहीं है।
जी, जी।
तो कहने का भाव है कि इतना डिसिप्लिन से पाला है, वो डिसिप्लिन रग रग में भरी है।
हम्म। हम्म।
इतना पैसा होने के बाद भी एक नया पैसा फाजूल खर्च नहीं कर सकते हैं आज भी।
हम्म। हम्म। ये बात सुनते हुए सुनते मेरे को ऐसे लग रहा है कि दादियों ने भी या दीदियों ने भी जो भी अपने घर जो है बहुत रॉयल फैमिली से आए थे, बहुत अच्छे फैमिलीज, बहुत बैकग्राउंड अच्छा था, फिर भी वो अपने आप को ऐसे मोल्ड किया।
बरोबर। मोल्ड किया तो वो उनके साथ जो रहे उनको भी उसी रास्ते पर चलाया।
जी। ल- जी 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 जी।
कहने का मेरा भाव यह है। अब चले हम विंग के सेवा पर, नहीं तो वो अलग चैप्टर हो जाएगा। तो विंग की सेवा के लिए फिर ऐसे करके धीरे धीरे विंग को डेवलप किया और एग्जीबिशन समझाने आ गया।
हम्म। हम्म।
तो हर विंग में मेरे को जगदीश भाई बुलाते थे और मुझे उनके सामने तो बोलने की थोड़ी आदत हो गई, नहीं तो मैं बोलता नहीं था।
हम्म। हम्म।
सच पूछो तो मैं बोलता ही नहीं था।
जी जी।
अपना काम किया, सेवा किया, चुप चुप रहा, नहीं कहीं किसी के साथ जाना उठना बैठना कुछ नहीं।
हम्म।
प्रदर्शनी समझाने दादा के साथ ज़रूर म्यूजियम जाता था और जगदीश भाई के कहने से ये प्रदर्शनी समझाता था।
हम्म।
धीरे धीरे यहाँ से शुरू हुआ, मुख खुला और आज विंग का हर व्यक्ति का उन दिनों भी, भी, भी पालना करने का जो दादियों के साथ संस्कार हो गया, तो हर विंग वालों की पालना, भले तोसा ही खिलाते थे, क्योंकि उन दिनों में तोसा ही होता था, तो तोसा ही खिलाते थे।
जी। हम्म। हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
तोसा की इतनी वैल्यू
हम्म।
आप पूछिए नहीं।
जी।
एक दाना भी यज्ञ से मिले, भाई कोई जा रहा है फलाने डॉक्टर के लिए इतना सा टोली भेज दिया, तो उसकी बहुत कीमत होती थी।
हम्म। टोली जी। हम्म।
हमारे लिए यज्ञ से टोली आया है, क्या टोली आया है उसकी महत्व तो नहीं है, यज्ञ से टोली आया है, उसकी खुशी।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो इसलिए डॉक्टरों को हमारे साथ बहुत अच्छा तालमेल हो गया और हम लोग मिल के सेवा करते रहे।
हम्म। हम्म।
पहली बार जब यज्ञ में 82 83 की बात कर रहा हूँ, पीस कॉन्फ्रेंस होती थी, तो वर्गीकरण मेडिकल का अलग वर्कशॉप होता था, फलाने का अलग होता था, तो उसमें कौन डॉक्टर आते थे पीस कॉन्फ्रेंस में, जिनको होटल में रखते थे?
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
होम्योपैथी डॉक्टर, आयुर्वेदिक डॉक्टर और वो प्रकृति चिकित्सा के डॉक्टर, नेचर क्योर के डॉक्टर, झोला छाप डॉक्टर, यही डॉक्टर होते थे।
हम्म नेचुरोपैथी का हम्म।
एमबीबीएस कोई आ गया तो बहुत बड़ा डॉक्टर माना जाता था कि एमबीबीएस आ गया।
हम्म हम्म।
आज देखिए कि एमडीएमएस कॉन्फ्रेंस, एमबीबीएस को तो अलाउ नहीं करते हैं, एमबीबीएस को अलाउ नहीं करते हैं।
जी जी। हम्म।
इतने बड़े लेवल पर कॉन्फ्रेंस हो रहा है, कौन करा रहा है?
हम्म हम्म हम्म।
बाबा करा रहा है। तो ये बाबा के ऊपर निश्चय मुझे आज भी बहुत है।
हम्म।
हर काम कहते हैं, इतने बड़े बड़े हॉस्पिटल में जाते हैं, आज के भी डेट में आप देखो, मुझे यहाँ के लैंग्वेज आती नहीं है, इंग्लिश इतना फ्रिक्वेंट आती नहीं है, हिंदी में बात करते हैं वो समझते कम हैं, लेकिन इतने वो भावुक हो जाते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
बड़े बड़े डॉक्टर दो दो ढाई घंटा तक बैठे रहते हैं, जो दस मिनट के लिए आते हैं वो दो घंटा बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
कौन बैठा रहा है? मेरे को नशा होती है, उसी नशे से उनसे बातें करता हूँ, उसी नशे से हर जगह ये करता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो कहने का मेरा भाव है कि विंग की सेवाएं यहाँ से बढ़ी है और बाबा ने करवाया है, मैंने न कुछ किया नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज भी मैं करता हूँ तो हम कहते हैं बाबा कहाँ से कहाँ तुम ये कर आए हो।
जी।
सुबह उठ करके गुड मॉर्निंग बाबा से करता हूँ तो कैसे करता हूँ आपको बताऊँ, मन नाचता है।
हम्म। हम्म।
अकेले रूम में रहता हूँ शांतिवन में, नाचते हुए बाबा को गुड मॉर्निंग कर गुड मॉर्निंग करता हूँ, उनको बाकी पहनता हूँ कि बाबा क्या से क्या बना दिया, कहाँ थे, कहाँ जन्म, बिहार गांव में डामर रोड भी नहीं था, और वहाँ से उठा करके क्या बना दिया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
उतनी भावना से सुबह बाबा से बात करता हूँ, क्या बताऊँ, बाबा आप पे प्रेरणा देता है।
हम्म। हम्म।
एक बार मीटिंग हुई तो सब ने कहा कि नई बातें कुछ निकलनी चाहिए।
हम्म।
मैं सुबह उठ करके बाबा के पास बैठ गया, बाबा अब आपको आज नया बात मुझे टच करनी ही करनी है, नहीं तो मैं उठूंगा नहीं।
हम्म। हम्म।
तो बाबा ने टच किया कि my India healthy India project बनाओ।
हम्म। हम्म। जी।
और सुबह उठ करके मीटिंग में जब सुबह हमने सुनाया, सब डॉक्टर खुश हो गया कि ये कैसी टॉपिक है, सब लोग इसमें जुड़ेंगे और सबको अच्छा लगेगा।
हम्म। जी जी जी।
बहुत सारी टॉपिक निकली लेकिन ये सबको पसंद आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम तो कहते हैं कि बाबा आज भी कराता है और उस दिन से डे वन से भी वही करा रहा है, और इसलिए मेडिकल विंग की सेवाएं और दिन पर दिन बढ़ रही है, क्योंकि हम यज्ञ के साथ हमारा बहुत अच्छा बहनों के साथ संबंध है, चाहे कहाँ भी हो, किसी भी स्टेट का हो, कहाँ भी गीता पाठशाला का हो।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
और आज भी मेरा नेचर है कि छोटी बहन के पास मैं बहुत उस एरिया से जाऊंगा तो ज़रूर जाऊंगा, खाने के लिए नहीं जाऊंगा।
जी। हम्म।
आज हम मैं भूखे रहता हूँ, अहमदाबाद में चारों तरफ घूमता हूँ, सब हॉस्पिटल में रहता हूँ, ढाई बज गया है और बाजू में ही सेंटर है, वहाँ नहीं जाऊँगा।
हम्म। हम्म।
जहाँ हम रुके हैं वहीं जा कर के तीन बजे खाना खाएंगे, ढाई बजे वहाँ नहीं खाएंगे, क्योंकि मेरे लिए उनको बनाना पड़ेगा, ऑलरेडी वहाँ मेरे लिए बना है।
हम्म। बना है।
इतना मैं ध्यान रखता हूँ, उनके साथ नाराजगी नहीं है, लेकिन ध्यान है, वेस्ट नहीं करना है।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसलिए बहनों के साथ, टीचर्स के साथ मेरा बहुत अच्छा ये हो गया। तो कुछ भी निकालते हैं आज भी या चाहे पहले भी, तो हमको बहुत रिस्पॉन्स मिलती थी।
हम्म। जी।
अभी आपको विंग की सेवा के बारे में पूछते हैं, तो मैंने व्यसन मुक्ति के फॉर्म भरवाया, तो हमारे अमीरचंद भाई बोलते हैं कि हमने ये कर लिया है, कोई टीचर्स भेजती नहीं है, तुम अभी चला है बन व्यसन मुक्ति के फॉर्म लेकर के, हमने बहुत मेहनत किया और हमको नहीं रिजल्ट मिली, आपको मिलेगी तो करके देखो।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
आप मानेंगे नहीं, दस हजार से भी ज़्यादा फॉर्म हमारे पास आ गया, वही टीचर्स ने भेज दिया।
हम्म। हम्म, हम्म।
और हमने उस पर रिसर्च करके, हमारे डॉक्टरों ने करके देखा, आज बाबा को प्रत्यक्षता हो रही है कि Brahma Kumaris में सात दिन के कोर्स में 93% लोगों ने व्यसन छोड़ दिया।
हम्म। कितनी बड़ी उपलब्धि है ये।
ये कहाँ कहाँ की बात है, बाबा करा रहा है ना।
जी। जी।
इतना मुझे बाबा पर अपने परिवार पर निश्चय है, मैं क्या बताऊं।
हम्म।
तो इस तरह से हमारे विंग की सेवाएं बढ़ती गई है, बढ़ रही है, और सब डॉक्टरों को बहुत मैं प्यार से सेवा करता हूँ।
हम्म।
कोई थोड़ा काना आना कानी करता भी है, उनको संभालता हूँ, प्यार से सेवा करता हूँ।
हम्म। जी। ये लीडरशिप क्वालिटी आप में बहुत अच्छा देखे है, क्योंकि इतने डॉक्टर्स को संभालना और इतने अच्छे पोजीशन के डॉक्टर्स को संभालना इजी बात नहीं है। तो बहुत अच्छा करते हैं।
तो वो बाबा कराता है। और हम सोचते हैं कि चलो मेरे झुकने से अगर उसको खुशी होती है तो हम कोई छोटा होने वाले नहीं हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जो ब्राह्मण परिवार के नज़रों में है मैं वही रहूँगा, लेकिन ये तो बेचारा आगे चला जाए, इसको तो खुशी मिल जाए, विंग का तो सेवा में बढ़ जाए।
जी। जी। हम्म।
इसलिए सबको प्यार देना, सबको सहयोग, जो दीदी दादियों से, जो बाबा से प्यार लिया, आज भी प्यार बांटने के लिए मैं तैयार रहता हूँ।
हाँ, जी। जी।
अपना नींद का भी टाइम में कर देता हूँ, अपना हर चीज़ सेक्रीफाइस करके ये कर देता हूँ।
जी।
और बाबा ने तो अभी तो एक बिल्डिंग बना करके दे दिया है। पहले एक छोटा सा रूम होता था, अभी बिल्डिंग बना के दिया है।
जी। बना।
तो जितने डॉक्टर आते हैं उनको अपने पास रखते हैं, उनकी संभाल करते हैं, उनकी खातरी करते हैं, और उनकी इतनी खातरी करते हैं कि उनका बुद्धि कहाँ जाता नहीं है।
हम्म। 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 जी।
विंग विंग विंग, सारा दिन वो भी विंग सोचते हैं, हम भी विंग के सोचते हैं, भगवान भी विंग का सोचता है।
नहीं। <laughs>
इसलिए दीदियों के द्वारा मेडिकल विंग की सेवाएं बढ़ रही है, आज भी बढ़ रही है।
जी। बहुत अच्छा। जी।
हाँ,
बहुत अच्छी बात सुनाई भाई साहब। विंग की सेवा एक ऐसे आज चार चांद लगा के आगे बढ़ रहे हैं। अभी भी आप कोरोना के वॉरियर्स को, जो भी है फ्रंटलाइन वॉरियर्स को सेवाएं दे रही है। एक फेलिसिटेशन छोटी बात है, लेकिन उनको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं Brahma Kumaris मेडिकल विंग के तरफ से, उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा रिजल्ट हमने भी देखा यहाँ पर हैदराबाद में भी। आप उसी सेवा के लिए, उसी प्रत्यक्षता के लिए बाबा ने यहाँ पर भेजा है। बहुत अच्छा आपने सेवाओं के विस्तार में सुनाया।
और भी हम कामना करते हैं आपसे बहुत कुछ समझे। तो ये संकल्प कैसे आया कि कोरोना वॉरियर्स को फेलिसिटेट करे, हर हॉस्पिटल में जाके मिले, उनको अप्रिशिएट करे, ये संकल्प कहाँ से आया आपको?
आ, ये संकल्प हमने ये देखा कि जब आ, हमारे मृत्युंजय भाई ने कहा कि भाई हर विंग पचहत्तर पचहत्तर प्रोग्राम करे सम्मान देने का, तो हमने कहा कि अभी पचहत्तर डॉक्टर को सम्मान करें तो इसे इतना बड़ा यज्ञ है, इतना बड़ा भारत है, इतना बड़ा विश्व है, पचहत्तर किसको चुने और किसको सम्मान करें, पचहत्तर कौन से नर्स को चुने।
जी। हम्म, हम्म। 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 जी। हम्म।
तो फिर बुद्धि में आया कि सरकार मरे हुए सैनिकों का सम्मान कर रही हुई, हुई कर रही है, जिंदा सैनिकों का सम्मान कर रही है जो वहाँ बॉर्डर पर अपना जीवन को त्यागा है, तो हमारे डॉक्टर कोविड पीरियड में इतने त्याग किए हैं, तपस्या सेवा दिए हैं, इनका सम्मान हम क्यों ना करें।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
वहाँ से मेरे बुद्धि में आई और पहला हमने रोहतक में ये प्रयोग में लाया।
हम्म। जी।
रोहतक में देखा कि Rohtak medical college, Rohtak university, medical university और रोहतक एम्स, तीनों को मिला करके वहाँ के डॉक्टर किरण बाला न्यूरोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने तीनों को मिला करके एक ही प्लेटफॉर्म पर एक ही हॉल में कर दिया, यूनिवर्सिटी के हॉल में।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और वहाँ वाइस चांसलर है, वहाँ मेडिकल कॉलेज के डीन हैं, डायरेक्टर हैं, सारे लोग हैं।
हम्म। हम्म।
वाइस चांसलर ने कहा कि मुझे दस मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं, मुझे मीटिंग अटेंड करनी है, मुझे जाना है। सर आप जाइए, हम आपका सम्मान कर देते हैं, आप जाइए।
हम्म।
हॉल भरा हुआ है।
हम्म।
जब हम डायरेक्टर का सम्मान किया, सारे ऊपर लोगों का सम्मान किया और वही सम्मान हम डॉक्टरों को कर रहे हैं, तो देख करके हैरान हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसको अंदर से आया कि क्या मैं भी सम्मान करूं?
हम्म।
हम जहाँ सर आज करिए।
हम्म।
तो उसको हमने मोमेंटो दिया, लोगों को गले में डालना शुरू कर दिया।
हम्म।
मोमेंटो गले में डालना शुरू किया, मेडल, तो वो उनके लोग उनके पाँव में हाथ लगाना शुरू कर दिए।
मेडल दे दिया। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
रिस्पेक्ट,
जी, जी।
हाथ पाँव पड़ करके और उनके गले में वो डाल रहा है।
हम्म।
उसको और अपनापन के फीलिंग हुई।
हम्म।
मानेंगे नहीं, दो घंटा तक खड़ा होकर के सबको, स्वीपर आया उसको भी पहनाया, स्वीपर रो रहा है, पाँव में हाथ लगा रहा है।
सम्मान। हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
वाइस चांसलर की आंखें भी गीली हो गई।
हम्म।
वो स्वीपर सुनाता है कि सर को हम उतरते हैं गाड़ी से, उनको गुड मॉर्निंग करते हैं तो उधर मुंह करके चले जाते हैं।
हम्म।
आज मेरा भाग्य है, अपने हाथों से गले में मेरे माला डाल रहे हैं।
हम्म।
माहौल एक अलग तैयार हो गया।
जी, जी।
तो वो डॉक्टर्स तो अपना बन ही गए।
जी।
हमने देखा कि ये तो बहुत प्यार का माहौल हो गया।
हम्म, हम्म।
वहाँ से हमारे को प्रेरणा आई कि नहीं, ये काम को मुझे करना है। ये माहौल देखा तो हमने सर्कुलर निकाल दिया, जहाँ सेवा करते थे वहाँ से जा कर के हमने ये किया।
हम्म।
दिल्ली में गए, छोटे छोटे सेंटरों को, बहनों को, बड़े सेंटर के बहनें तो बहुत बिजी होती है, छोटे छोटे काम तो उनको समझ में भी नहीं आता है, न करना चाहती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो वो छोटे छोटे बहनें, उनको उमंग उत्साह आ गया, उनको हमने मेमेंटो दिया, ये दिया, तो उनको उमंग आ गया और वो करना शुरू किए।
हम्म।
उनको देख करके और लोग करना शुरू किए, उन्होंने बुलाया तो हम हमेशा बड़े बड़े सेंटरों पर रहते थे, अभी उनके जाकर उनके सेंटर पर रहते हैं। वो बहनें और खुश हो गई, बनारसी भाई मेरे सेंटर पर रात को रहे हैं, क्लास भी कराते थे और दिन में सब जगह जा कर के करते थे।
जी। <laughs> सेवा कर।
इस तरह से प्रेरणा आई। और यूनिवर्सिटी में हर जगह जा कर के, बिहार में भी गए, एक दिन में पांच पांच जगह जाते थे और ये सेवा करते थे और इस तरह से खुशी होती है।
जी, बहुत अच्छा। हम्म, हम्म। बहुत।
तो इस तरह से मतलब कि ये प्रेरणा आई और आज सब जगह इससे देखते हैं कि बहुत अच्छी सेवा हो रही है, जो यहाँ हो रही है वो सब जगह हो रही है।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
मैंने ये समाचार सुनाया, हम अपनी शोभा बहन हमारी जो गोवा वाली है, बोली कि नहीं बनारसी भैया आप आओ, मैं भी करना चाहता हूँ।
गोवा वाले। जी।
तो उसके पास भी हम 19 दिसंबर से 25 दिसंबर तक गोवा में मैं जा रहा हूँ, यही काम के लिए, घूमने नहीं जा रहा हूँ।
बहुत अच्छा। जी।
मुझे घूमने के लिए कहाँ भी न मन करता है न मैं जाता हूँ।
जी, जी, जी। हाँ जी।
हैदराबाद भी आया हूँ, Shanti Sarovar से मैं कहीं बाहर नहीं गया हूँ, और कहाँ गया हूँ तो हॉस्पिटल में गया हूँ, हॉस्पिटल से सीधी इधर आया हूँ।
जी। सेवा के लिए। हम्म।
तो सारा दिन सुबह सात बजे गया हूँ, आज अभी रात को साढ़े दस बजे, ग्यारह ग्यारह बज रहा है, कुछ नहीं है, सेवा है, मैं पूरी रात जगता हूँ, पूरा दिन जगता हूँ, कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। जी, जी। जी। जी।
तो उमंग आज भी है।
हम्म।
नहीं, जो हमने पाया है दादियों से, दीदियों से, बाबा से जो पाया है, हम क्यों न दें।
हम्म, बांटना।
तो वही उमंग उत्साह से देते हैं। तो लोग भल भाषा नहीं समझ रहे हैं, लेकिन वो खुश हो रहे हैं, भाषना उनको मिल रही है और उनको गले में डालते हैं।
जी, जी। वासना प्राप्त कर रहे हैं। जी।
तो आज भी हमारे किम्स के जो डायरेक्टर, इतना बड़ा धनी आदमी है, वो डॉक्टर नहीं है, लेकिन वो बैठे रहे, कहे कि हम भी पहनाते हैं, उनको दिया माला, भले डॉक्टरों को पहना के उनको मीटिंग था तो वो चले गए, लेकिन पहनाया, खुश हुए।
जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो बाबा करा रहा है और हम समझते हैं कि जिस में बाबा की सेवा है, ये जीवन किसके लिए है?
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जीवन रेस्ट के लिए नहीं है, सेवा में रेस्ट है, दुआओं में रेस्ट है।
जी। जी।
ये मानकर आज तक मैं चलता हूँ, चलता आ रहा हूँ।
बहुत सुंदर। जी।
ओम शांति, थैंक यू.
जी। भाई साहब, बहुत अच्छे शब्दों से आपने सुनाया कि जीवन में आराम नहीं चाहिए, आराम हराम है जैसे बाबा कहते हैं, तो वो आपको प्रैक्टिकल में हम देख रहे हैं। इस उम्र में भी आप एकदम फिट एंड फाइन, क्योंकि आप सभी के हेल्थ को केयर करते हैं, तो बाबा आपके हेल्थ को ठीक कर रहे हैं, ठीक रख रहे हैं, यही शुभकामना करते हैं।
अब हेल्थ के बारे में आप ये करते हो तो मैं दो मिनट सुनाता हूँ। हेल्थ के लिए हम पेशेंट को लेके जाते हैं, पेशेंट डॉक्टर के पास, डॉक्टर समझाता है पेशेंट को, जैसे डायबिटीज़ को पेशेंट को समझाता है कि भाई आपको चीनी नहीं खाना है, आपको ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, मिठाई नहीं खाना है।
हम्म। जी। हम्म।
मैं सुनता हूँ। शुगर पेशेंट को आ, मीठा की इतनी क्रेविंग होती है कि रह नहीं सकता है, छुपा के भी खा लेगा, सब कुछ छोड़ देगा लेकिन मिठाई जरूर खाएगा।
जी। जी। हम्म। हम्म।
हम देखते हैं कि डायबिटीज इतनी खराब बीमारी है, हर बीमारियों का माँ है, जैसे माँ हर बच्चों को पालना करती है तो हार्ट का भी ये करती है, बीमारी की पालना करती है, डायबिटीज ब्लड प्रेशर का भी करती है, किडनी का भी खराब करती है, वो तो हर ऑर्गन्स को खराब करती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। बीमारी को जी जी जी।
तो हम बोलते हैं कि एक परहेज के कारण ये है, मुझे शुगर नहीं है लेकिन मैं कोई मीठी चीज़, दिवाली पूरी हो गई है, कहाँ भी कितना भोग भी खाता हूँ तो इतना से ज़्यादा नहीं खाता।
हम्म। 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 हम्म हम्म। जी जी।
बाबा आते हैं तो बादाम की टोली मिलती है, निर्भय भाई वहाँ से ले आते हैं।
हम्म हम्म।
मैं स्टेज पर नहीं जाता हूँ, बिना बुलाए स्टेज पर नहीं जाता हूँ, तो निर्भय भाई के पास जाता हूँ, दोस्त भी हैं, तो इतना वो टोली देते हैं वो मैं ज़रूर खा लेता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी वो पेड़ा देते हैं वो जेब में रख लेता हूँ और बाहर निकलता हूँ तो दस लोग खड़े रहते हैं, उनको बांट के खिला करके पूरा करता हूँ।
हम्म। हम्म।
वो दस लोग खुश हो गए कि बाबा की मिठाई खाए।
जी। हम्म।
तो कहने का भाव है कि बीमारी कितना नुकसान करती है, क्या परहेज करना चाहिए।
हम्म।
मैं कोई बीमारी नहीं है लेकिन मैं परहेज बहुत करता हूँ, बहुत करता हूँ।
बहुत अच्छी बात सुनाई। हाँ जी।
मैं माउंट आबू में रहता हूँ तो सुबह फ्रूट जो भी सीजनल फ्रूट होता है वही नाश्ता करता हूँ, दोपहर को सब्जी खाता हूँ और सलाद खाता हूँ, रात को भी सलाद खाता हूँ, सब्जी खाता हूँ, न रोटी न चावल कुछ नहीं खाता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
सेंटरों पर जाता हूँ तो समोसा नहीं खाता हूँ, पकौड़ा नहीं खाता हूँ, रोटी सब्जी जरूर खाता हूँ, पेट भर के खाता हूँ।
वाह। जी। जी। जी।
तो हम देखते हैं कि नहीं, बीमारी खाने पीने से होती है, आप परहेज करेंगे तो बीमार नहीं रहेंगे।
जी। हम्म।
और कहाँ भी रहता हूँ तो पैदल करता हूँ।
हम्म।
यहाँ भी मैं छः हज़ार स्टेप चल करके मैं गया हूँ सेवा पर, और तब से सेवा करके मैं अभी तक वही है।
हम्म। सवेरे जी। जी। फिट जी। तो आपको देखे तो लगता है body and mind fit and fine है आप ऑलवेज।
तो बाबा रखा है, सेवा के लिए रखा है।
जी। जी।
बाबा से एक ही प्रॉमिस है, नहीं बीमार होकर के नहीं रखना, बीमार जिस दिन करना है उस दिन बुला लेना, हम आने के लिए तैयार हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ है तो मुझे सेवा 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 करना, हर व्यक्ति को रिगार्ड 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 देना है, रिस्पेक्ट देनी है, और मुझे कुछ आता नहीं है।
जी। हम्म। जी।
ये है मेरी जीवन कहानी।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
Thank you,
तो व्यूअर्स देखा, जीवन माना सेवा सेवा सेवा, रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट। तो ऐसी इतनी अच्छी जीवन अपना रख के दूसरों के लिए भी प्रेरणा स्रोत रह रहे हैं हमारे आदरणीय भाई साहब। तो thank you very much भाई साहब, आपने अपना समय, अमूल्य समय, और इस समय में भी इतना रात के टाइम पर भी आपने फुल हाजिरी दे के आप, आपका पूरा अनुभव हमको सुनाया।
thank you, thank you,
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब आपको।
thank you.
तो
हमने ये सोचा कि क्या हम यहाँ आकर के Shanti Sarovar में स्टूडियो में गए, नहीं नहीं मैं जाऊँगा, क्योंकि कल सुबह मैं जा रहा हूँ सेवा पर दीदी के साथ, फिर वहाँ से फिर यहाँ नहीं आएंगे।
जी। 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 जी।
तो हम बोला कि नहीं, मुझे वहाँ जाना है, मुझे ज़रूर।
जी। जी।
और धन्यवाद आपका कि आपने भी अपना पर्सनल टाइम में निकाल करके दिया, तो इसलिए आपका भी धन्यवाद।
नहीं, नहीं, हमें बहुत खुशी होती है आपसे इतनी सारी बातें, हमने नई बातें भी सुना, सीखा और बहुतों के लिए प्रेरणादायक रहा है ये।
Thank you,
तो ऐसे प्रेरणादायक अनुभव हम सुनते ही रहे और हमारे जीवन को हम आगे बढ़ाते रहे, यही शुभ भावना से। और एक बार आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। ट्रेजर ऑफ एक्सपीरियंसेस ये एपिसोड्स आप देखते रहे और आप यही दान दूसरों को भी शेयर करते रहे और लाइक करें और सब्सक्राइब भी करते रहे। फिर और एक एपिसोड के साथ हम आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए thank you very much. Om Shanti.
Thank you दीदी, thank you.
Thank
आप कभी भी बुलाएंगे, कभी भी याद करेंगे, मैं इस सेवा के लिए आऊँगा, जिससे अनेकों की, मेरे अगर अनुभव से अनेकों की सेवा होती है तो मैं ज़रूर अनुभव सुनाऊंगा, क्योंकि हर दादियों के साथ रहें, अंग संग रहें।
ज़रूर जी। Thank
बाबा ने, लोग बोला कि बाबा से क्या मिला है, भगवान से क्या मिला है, हम बोला कि भगवान से जो मिला है मैं बता नहीं सकता
you. जी जी thank you.
क्या मिला है, यही मिला है और कुछ नहीं, और कुछ चाहिए भी नहीं मुझे, कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ मिल गया है।
हाँ जी, सब कुछ मिल गया है जी।
लोग पूछते हैं कुछ चाहिए, हम मुझे भरपूर हैं, कुछ नहीं चाहिए।
<laughs> जी। Thank you भाई साहब।
Thank you.
Om Shanti.
Om Shanti.